Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रीति रघुनंदन और आप देख रहे हैं news18 India पर अपना फेवरेट debate show hum to poochenge. आज सुबह ना ट्रेन पटरी से उतरी और ना ही दो ट्रेनों के बीच टक्कर हुई। आज सुबह ना ही किसी मानव रहित फाटक से गुजरती कोई बस ट्रेन की चपेट में आई और ना ही धुंध ड्राइवर के लिए चूक की वजह बना। लेकिन फिर भी एक हादसा हुआ जिसने 22 लोगों की जान ले ली, जबकि 39 लोग घायल हुए हैं। जिस मुंबई को देश की आर्थिक राजधानी कहा जाता है, जिस मुंबई के लोग देश में सबसे ज्यादा टैक्स भरते हैं, उस मुंबई में एक संकरा रेलवे पुल हादसे की वजह बन गया, जिस पर मुसाफिर बारिश से बचने के लिए कुछ देर के लिए, जी हां कुछ देर के लिए रुक गए थे। शॉर्ट सर्किट और पुल टूटने की अफवाह के बाद मची भगदड़ जानलेवा साबित हुई। मौत की इस भगदड़ का अंदेशा मुसाफिरों को था, शिवसेना को था। सुरेश प्रभु के जमाने से ही 106 साल पुराने अंग्रेजों के जमाने के इस पुल के चौड़ीकरण की मांग की जा रही थी। सुरेश प्रभु ने इसके लिए 2016-17 के बजट में 11 करोड़ 86 लाख का बजट भी पास किया, उसे हरी झंडी दिखाई। लेकिन इसके बावजूद टेंडर प्रक्रिया के लिए 19 महीने, यानी आज के इस हादसे का इंतजार हो रहा, होता रहा। इस हादसे के बाद आज टेंडर प्रक्रिया जारी की गई। hum to puchenge में सवाल नंबर 1, क्या भ्रष्ट अफसरशाही की वजह से एल्फिन्स्टन ओवरब्रिज का टेंडर जारी हुआ? नहीं हो पाया। सवाल नंबर 2, क्या मुंबई ओवरब्रिज हादसे की जिम्मेदारी तय होगी? सवाल नंबर 3, क्या केंद्र सरकार ये गारंटी दे सकती है कि अब इस तरह का कोई हादसा नहीं होगा? इन सवालों पर हम बड़े पैनल से करेंगे बड़ी चर्चा, लेकिन नजर पूरे घटनाक्रम पर।
हादसे के बाद जब मौत की गिनती दर्जन में होने लगे, मौत के बाद जब मुआवजे का ऐलान रस्म अदायगी बन जाए,
राज्य सरकार ने 5 लाख रुपए का एक्सग्रेशिया और रेलवेज ने 5 लाख रुपए का अधिक एक्सग्रेशिया, दोनों मिला के 10 लाख रुपए हर परिवार को दिए जाएंगे।
मौत के बाद हादसे से जब सरकार और प्रशासन सबक लेने से इनकार कर दे, तो मानना ही पड़ेगा कि इंसानों की हैसियत कीड़े मकोड़ों और फल सब्जियों से ज्यादा नहीं रही। इस बार मुंबई का Elphinstone railway foot over bridge आज लहूलुहान इंसानियत और संवेदनहीन तंत्र का गवाह बना। नवरात्र की सुबह खुशियों की जगह एक हादसे से मातम ने ले ली।
अभी तक बाईस लोग डिक्लेयर डेड है।
तीस लोगों का इलाज चल रहा है।
बारिश के वजह से हाँ। भीड़ सारी ऊपर अटक गई। जब भीड़ ऊपर अटक गई तो रास्ता पूरा ब्लॉक हो चुका था, नीचे से ऊपर कोई जा नहीं पा रहा था। हम भी ऊपर ज़बरदस्ती जाने की, जैसे नॉर्मल मुंबईकर करता है, हम ऊपर ज़बरदस्ती जाने की कोशिश कर रहे थे और भीड़ ज़्यादा होने के कारण, बारिश गिरने के कारण लोग हिल नहीं रहे थे। किसी ने चिल्ला किया कि चिल्लाया कि हिलो, जाओ नीचे, कुछ नहीं होता, तो नीचे आने लग गए। नीचे आने लग गए तो किसी का बैलेंस चला गया वो।
hum to puchenge में बड़ी बहस, मरते लोग, सोती सरकारें। ये गुस्सा मौजूदा रेल मंत्री पर फूटा है, लेकिन जिन्हें मंत्रालय संभाले चंद दिन ही हुए हों, उसमें वो एक प्रतीक भर ही है। दरअसल ये गुस्सा अब तक की तमाम सरकारों के खिलाफ है, जिन्हें जनता की दुख तकलीफ की फिक्र ही नहीं। तभी तो हर साल बेहिसाब बढ़ती आबादी के बावजूद अंग्रेजों का बनाया 106 साल पुराना पुल जस का तस छोड़ दिया गया। चश्मदीदों का दावा है कि सुबह बारिश शुरू हुई तो भीड़ भीगने से बचने के लिए पुल पर जमा हो गई। तभी एक साथ चार ट्रेनें आ गईं और भीड़ में और बढ़ोतरी हो गई और बढ़ती भीड़ के साथ शॉर्ट सर्किट और पुल टूटने की अफवाह जैसे ही फैली, मौत अट्टहास करने लगी। सरकारी मदद पहुंचने से पहले मुसाफिरों ने ही एक दूसरे को बचाने का काम शुरू कर दिया। सरकार पहुंची तो लीपा पोती के लिए।
ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि जो घायल हैं उनको जल्द से जल्द ठीक हो, रिकवरी हो उनकी। मैंने जो हाईएस्ट लेवल की इंक्वायरी ऐसे हादसे में होती है, चीफ सेफ्टी ऑफिसर से हाई लेवल इंक्वायरी के आदेश दे दिए हैं।
फुट ओवर ब्रिज टूटा होता तो बात समझ में आती। फुट ओवर ब्रिज भारी भीड़ के बावजूद भी फुट ओवर ब्रिज नहीं टूटा है। जो कुछ हादसा हुआ है वो भगदड़ के कारण हुआ है। इसलिए मुझे नहीं लगता है कि फुट ओवर ब्रिज की स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ पर कोई सवाल उठ रहा है।
जांच रिपोर्ट तो आती रहेगी, लेकिन असलियत यह है कि शिवसेना के सांसदों ने अप्रैल 2015 में ही सुरेश प्रभु से इस पुल की चौड़ाई बढ़ाने की मांग की थी। इसके जवाब में तब के रेल मंत्री ने ब्रिज को 12 मीटर बढ़ाने का भरोसा भी दिया, लेकिन यह भरोसा फाइलों में ढाई साल बाद अब भी बंद है। हद तो तब हो गई जब रेल महकमे की तरफ से काम शुरू होने के दावे कर दिए गए।
जिस दिन से आया हूं आज तक इस विषय को लेकर रेल के अधिकारियों से लड़ता रहा, मंत्री जी से लड़ता रहा, हर बार मांग करता रहा। दुर्भाग्य है, उचित कार्यवाही कभी नहीं हुई।
शिवसेना की मंशा पर शक करने की वजह नहीं, लेकिन देश में ज्यादातर वक्त राज करने वाली कांग्रेस राजनीति करने का बेशर्म मौका छोड़ना नहीं चाहती।
और अब तो प्लेटफॉर्म पर खड़े लोगों का जीवन भी सुरक्षित नहीं, क्योंकि भगदड़ में जाने जा रही हैं। क्या इस प्रकार से इस देश में रेल यात्रियों की सुरक्षा होगी? मोदी जी और रेल मंत्री जाग जाएं, सच्चाई जानें। केवल रेल रेल इंजीनियर हटाने और रेल मंत्री को बदलने से कुछ नहीं होगा। एक लाख करोड़ जो रेल सुरक्षा का चाहिए वो फौरन दें, वरना इस देश के लोगों को आए दिन रेल दुर्घटनाओं में और रेल प्लेटफॉर्म पर होती दुर्घटनाओं में जान से हाथ धोना पड़ेगा।
इस पुल से गुजरने वालों को पता था कि यहाँ कभी भी हादसा हो सकता है। तभी तो दो दिन पहले भी कुछ लोगों ने यहाँ की तस्वीर सोशल मीडिया पर डालकर सत्ता को झकझोरने की कोशिश की थी। 106 साल पुराना पुल इतनी जिंदगियों को लील लेने के बाद भी पता नहीं सरकार की नींद तोड़ पाएगा या नहीं।
सरकार के ऊपर सदोष मनुष्यवध का एफआईआर दाखिल होना चाहिए और उनके ऊपर मुकदमा चलना चाहिए रेलवे मंत्रालय के ऊपर। तो सरकार ने सामुदायिक हत्याकांड किया है।
hum to puchenge कि क्या मुंबई में रेलवे ब्रिज पर भगदड़ से हुई मौत के लिए सरकार को जिम्मेदार ठहराना जायज है?
और अब सुनिए आज का सबसे बड़ा सवाल। हमारा सवाल है, क्या मुंबई में रेलवे ब्रिज पर भगदड़ से हुई मौत के लिए सरकार को जिम्मेदार ठहराना जायज है? अगर आपका जवाब हाँ है तो HTP स्पेस वाई लिखें, अगर आपका जवाब नहीं है तो HTP स्पेस एन लिखें। और आपकी राय का हमें इस कार्यक्रम में इंतजार रहेगा। आप अपनी राय पांच एक आठ एक आठ पर भेजें। ट्विटर पर आप अपनी राय हैशटैग HTP और हैशटैग मौत की भगदड़ के जरिए दे सकते हैं। बड़ी चर्चा के लिए हमारे साथ खास मेहमान जुड़ रहे हैं। तारुफ कराना चाहूंगी, कांग्रेस से प्रियंका चतुर्वेदी जुड़ रही हैं हमारे साथ। शेष नारायण जी स्टूडियो में हमारे साथ हैं, प्रियंका हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। वीके अग्निहोत्री साहब हैं, पूर्व सदस्य रेलवे बोर्ड के हैं। श्रीराम खन्ना साहब हैं, कंज्यूमर वॉइस के लिए जाने जाते हैं, समय समय पर वो आवाज उपभोक्ताओं की उठाते रहे हैं। प्रियंका, मैं चाह रही थी कि शुरुआत मैं बीजेपी से करूं, लेकिन सुरेश साहब हमारे साथ जुड़ नहीं पाए हैं, तो शुरुआत मैं आपसे कर लेती हूं। बाईस लोगों की मौत का जिम्मेदार किसे मानती हैं आप?
मैं आपसे यही सवाल उल्टा पूछना चाहूंगी, आपको क्या लगता है कौन इस मौत का जिम्मेदार है? आज साढ़े तीन साल से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। 2014 में ये सारे मुद्दों को उठाया गया था। 2014 में सारे मुद्दों को प्रधानमंत्री से लेकर बाकी सारे लोग जो चुनाव लड़ रहे थे भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, सबने ये मुद्दे उठाए थे। जब इनकी सरकार बनकर आई, सुरेश प्रभु जी रेल मंत्री बनकर आए, तो हमने बहुत सारी अखबारों में कहानियां पढ़ी जहां पे पूरा जो भी रेलवे मिनिस्ट्री में गड़बड़ी हुई है, जो भी तकलीफें हैं, उनको सबको ठीक कर देंगे सुरेश प्रभु जी। डायपर पहुंचाने लग गए थे, वो दवाइयाँ पहुंचाने लग गए थे, कहीं कहीं खाना पहुंचाने लग गए थे, पर कहीं भी ये ध्यान नहीं दिया कि ये जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है और जो काफ़ी सालों से, मैं नहीं कहूँगी कि सिर्फ इस सरकार की जिम्मेदारी थी, पर इस सरकार ने, इस सरकार के सारे नुमाइंदों ने इसको एक राजनीति, राजनीतिक रंग दिया, चुनाव लड़ने का एक तरीका बनाया।
हम्म।
2014 में लोगों के पास जा जाकर इसका वोट मांगा है।
नहीं, लेकिन बीजेपी की तरफ से तो प्रियंका ये कहा जा रहा है कि साल 2015 में उन्होंने इस फुटओवर ब्रिज के लिए, चौड़ीकरण के लिए लगभग 12 करोड़ रुपए का जो बजट है वो सैंक्शन कर दिया था।
तो अब जिम्मेदारी, देखिए मैं मैं आपको बताऊं, उन्होंने सैंक्शन किया, सैंक्शन करते ही सारी जिम्मेदारियां खत्म हो जाती हैं। ये वैसे ही बात हुई कि हमने तो बजट बढ़ा दिया है तो अब सारी रेल दुर्घटनाएं खत्म हो जानी चाहिए। कहीं ना कहीं अकाउंटेबिलिटी भी बनती है। मैं आप आप सिर्फ दो दिन पहले की ट्वीट्स बता रहे हैं, फरवरी से लेकर फरवरी में मंजुल करके कार्टूनिस्ट हैं, वेल नोन कार्टूनिस्ट हैं, उन्होंने बाकायदा छः सात ट्वीट्स किए थे सुरेश प्रभु जी को ये कहकर कि इस पर ध्यान देना ज़रूरी है। मार्च में लोगों ने उनको लिख कर दिया है ट्विटर पे, जो इतने अपने आप को पॉजिटिव न्यूज़ छपवाते थे, रीट्वीट करते थे, सब कुछ बाकायदा विटनेस अकाउंट्स हैं कि किस तरीके से ये तकलीफ बढ़ रही थी, पर उस पर भी चुप्पी बांधे रहना, अकाउंटेबिलिटी नहीं सीख करना। मैं कहूँगी कि अब जाकर आपने एफआईआर जो किया है उनको एक्सीडेंटल डेथ्स बताई हैं, ये तो एक्सीडेंट है ही नहीं, ये तो मैन मेड ट्रेजेडी है जो कि बिल्कुल बाकायदा मर्डर्स हुए हैं लोगों के। उसका जवाब का, सरकार कब देगी और ज, इस जवाब के संदर्भ में क्या-क्या ऐसी कार्रवाई है, क्या-क्या ऐसी अकाउंटेबिलिटी है जो सरकार इन पे आ, मैं कहूँगी कि आ, आगे चलकर कदम उठाएगी।
हम्म। वीके अग्निहोत्री साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अग्निहोत्री साहब, आप इन मौतों के 22 घरों में आज आज नवरात्र का अंतिम दिन था, नौवां दिन था, पूजा अर्चना के साथ लोग अपने घरों से निकले होंगे। किसी ने ये सोचा ही नहीं होगा कि जब वापस आने के बारे में सोचेंगे उससे पहले इतना बड़ा हादसा हो जाएगा। आज 22 घरों में खाना नहीं बना होगा, चिताएं जलाने या जलने की तैयारियां हो रही होंगी। ऐसे में इन 22 लोगों की मौत का जिम्मेदार आपके नजरिए में कौन है?
ऐसा है कि बिना ज़्यादा डिटेल जाने इसमें कुछ बोलना उचित होगा नहीं, लेकिन मैं यहाँ बैठे हुए दिल्ली में यही बोल सकता हूँ कि ये काम ज़्यादा मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव नेचर का था और टेक्निकल नेचर का भी था, क्योंकि पुल को चौड़ा करना तो संभव नहीं होता है, पुल को तो दोबारा बनाना पड़ता है और वहाँ पे दोबारा पुल बनाने की जगह थी कि नहीं थी, क्योंकि इस तरह का लोहे का पुल बनाने का काम तो रेलवे में बहुत
है।
नहीं, वो चौड़ीकरण के लिए तो बजट सैंक्शन हो गया था अग्निहोत्री साहब, वो पेपर भी है मेरे पास, वो पेपर भी था है मेरे पास।
अच्छी तरह से होता है और बड़ी-बड़ी वर्कशॉप हैं रेलवे में जो इस तरह का पुल बड़े जल्दी बना सकती हैं।
चौड़ीकरण के लिए ही बजट सैंक्शन हुआ था, लेकिन भ्रष्टाचार और नौकरशाही की वजह से वो हो नहीं पाया।
हाँ, नहीं, सैंक्शन, सैंक्शन जो हो गया था,
मैं आपको रोकूंगी, हमारे साथ सुरेश नाखुआ साहब जुड़ गए हैं, मुंबई बीजेपी के प्रवक्ता हैं।
नहीं, उसका टेक्निकल डिटेलिंग हुआ कि नहीं हुआ?
नाखुआ साहब, लगातार आप पर सवाल हो रहे हैं, आप इस मौत का जिम्मेदार किसे मानते हैं? आज 22 घर जिनके घरों में मातम पसरा है, इस मातम का जिम्मेदार कौन है?
सबसे पहले तो मैं अपने जो बाईस बाईस जाने गई हैं उन पे मैं अपने कंडोलेंसेस देना चाहूँगा। और जो हुआ है उसके लिए ऑलरेडी एक इंक्वायरी हाई लेवल इंक्वायरी बिठा दी गई है और उसकी टाइम बाउंड रिपोर्ट आते ही उस पर नेसेसरी एक्शन लिया जाएगा।
सर, रिपोर्ट्स और कब तक आती हैं, कितने ट्रेन हादसे हुए हैं, तमाम तरह की घटनाएं इस तरह के फुट ओवर ब्रिज या स्टैम्पेड की हुई है, कितनी कमेटियां बैठी हैं, क्या रिपोर्ट का हश्र हुआ है, वो हम सब जानते हैं।
बट जैसे आप सब लोग जानते हैं कि ब्रिज
हम आपसे पूछ रहे हैं इन मौतों का जिम्मेदार कौन है? अगर आप अपने आप को नहीं मानते तो ये भी बता दीजिए, या ये बोलिए यहाँ खुलकर कि भ्रष्टाचार और नौकरशाही की वजह से ये मौतें हुई हैं।
मैडम इसकी वही मैंने कहा आपको मैडम, वही तो उसकी इंक्वायरी करने के लिए इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है और जो भी रिस्पॉन्सिबल होगा, जो भी जवाब जवाबदार होगा, जवाबदाही जवाबदेही नक्की करके उस पर एक्शन लिया जाएगा।
शेष नारायण जी सुन रहे हैं? शेष नारायण जी,
मतलब एक्सीडेंट का इंतजार करेंगे और जब हादसा हो जाएगा तो आप इंक्वायरी बैठाएंगे, इंक्वायरी करने वालों को माल पानी खिलाएंगे, उनको डी टी ए डी ए देंगे और उसके बाद आप जांच करेंगे। माने ये हद है, ये गैर जिम्मेदारी की इंतहा है। अभी श्रीमान जी कह रहे हैं कि हमने तो 12 करोड़ सैंक्शन कर दिया था, तो सैंक्शन कर दिया था तो कांग्रेसियों ने नहीं बनाया, या शिवसेना वाले ने कह दिया कि नहीं बनाने देंगे। सैंक्शन करने के बाद रेल मंत्री काम खत्म हो जाता है। और जब रेलवे बोर्ड हाथ जोड़ के कह चुका है कि वो 20 फुट चौड़ी सड़क हो, वो, वो फुट ओवरब्रिज होना चाहिए और सेंट्रल रेलवे का हब है। और दूसरी बात, बीजेपी और शिवसेना के वहां हुकूमत है इतने दिन से, वो इतने काल, कॉलोनीज बनाते जा रहे हैं परेल और वर्ली में और एल्फिंस्टन में, जहां मिले थी कभी, वहां हजारों की तादाद में आप फ्लैट्स बनाते जा रहे हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर पे कितना बोझ डाल रहे हैं, उसके लिए आप कुछ नहीं कर रहे हैं। रेल पार्शियली जिम्मेवार है इसमें, लेकिन असली जिम्मेवारी तो पूरे के पूरे सिस्टम की है।
शेष शेष जी शेष जी
और ये जिस तरह से ये बीजेपी के प्रवक्ता महोदय कह रहे हैं कि हमने तो इंक्वायरी करवा दी, तो अगली बार की इंक्वायरी कराएंगे, वहीं बगल में तो वो, वो स्टेशन है अपना दादर में, जितना भीड़ होती है, भगदड़ होती है, और दोनों जहां जहां इतनी भीड़ होती है वहां पे हर जगह,
दादर, कुर्ला, लोअर परेल, करी रोड, ये तमाम वो जगह हैं जहां पर इस तरह का स्टैम्पेड की संभावना हमेशा
शेष जी
और
बनी रहती है।
शेष जी आपको जानकारी होनी चाहिए कि नए जो फ्लाई नए जो फुट ओवर ब्रिज बनाए गए हैं ऑलरेडी।
आप कह रहे हैं हम इंक्वायरी बैठाएंगे, अगली इंक्वायरी कब बैठाएंगे आप? ये निहायत गैर जिम्मेदार अप्रोच है और इसके लिए इनके खिलाफ पूरी की पूरी पॉलिटिकल बिरादरी को खड़े होना चाहिए।
कुर्ला, कुर्ला एलटीटी, विले पार्ले, खार का भी इन प्रोसेस है, तो ऐसा नहीं है कि नहीं हुआ है। ये सारे नए फुट ओवर ब्रिज ऑलरेडी बन चुके हैं।
किस फुट ओवर ब्रिज की बात कर रहे हैं?
कौन सा बन चुका है? कहां पे? माहिम में बन चुका है। माहिम में, माहिम में लड़के मीठी के पास पा, पार करते हैं नदी, और आप कह रहे हैं बन चुका है।
कुर्ला, कुर्ला एलटीटी,
आप कहाँ हैं श्रीमान जी? और दादर में जरा खड़े होकर देख लीजिए।
कुर्ला, कुर्ला एलटीटी, विले पार्ले, बांद्रा, ये सारे बन चुके हैं।
नहीं नहीं, आप, आपका एटीट्यूड जो है, और दूसरा जो स्वच्छ भारत चल रहा है और पूरी की पूरी वेस्टर्न रेलवे के ट्रैक में आप ट्रेन में बैठ के जाइए, जितनी गंदगी है, और सबसे बड़े लाडले को लाके इन्होंने मुख्यमंत्री, रेल मंत्री बनाया था, और वो श्रीमान जी कर क्या रहे हैं?
खार में
आप महालक्ष्मी के पास जो वर्कशॉप है वहां पे देखिए क्या नर्क है। जितने क्राइम होते हैं, क्रिमिनल्स जो हैं, रेलवे वर्कशॉप में जाके सारी वारदात होती है। आप कुछ नहीं कर रहे हैं आप लोग, केवल जिम। अब पानी देखिए टपक रहा है जो, आप जरा खड़े हो जाइए किसी, किसी प्लेटफॉर्म पे, और जो नीचे वो प्लेटफॉर्म है वहां पे इतना खुरदरा, मेरा ख्याल है सौ डेढ़ सौ साल पुराना, जब अठारह सौ सड़सठ में उद्घाटन हुआ था इस स्टेशन का, तब से अब तक उस पर कुछ काम ही नहीं हुआ। तो इसके लिए केवल बीजेपी की जिम्मेदार ठहराना भी गलत है। जितनी सरकारें आई हैं सबने मुंबई की मेट्रो, लोकल रेलवे को फालतू की काऊ समझा है, जिससे कि बेनिफिट लेते रहें और करेंगे कुछ नहीं।
प्रियंका, सवाल आपकी सरकार से भी है। 15 साल आपने भी शासन किया और ये 106 साल पुराना ओवरब्रिज था जिस पर स्टैम्पेड हुआ है। 22 घरों में आज खाना नहीं बन रहा है, मायूसी मातम पसरा हुआ है और इसकी जिम्मेदारी सभी राजनीतिक दलों की, सभी सत्ताधारी पार्टियां जिन्होंने महाराष्ट्र से लेकर बीएमसी तक में शासन किया है। कभी बाढ़ आ जाती है तो आदमी सीवर में डूब के मर जाता है, कभी इस तरह की स्टैम्पेड में 22 घर के लोग मर जाते हैं।
अरे प्रीति, वहीं पे, वहीं पे एक बहुत बड़ा डॉक्टर उसमें गिर, मैनहोल में गिर के मर गया था, और वो तो बीएमसी की जिम्मेवारी है।
सीधे तौर पर अमरापुरकर, अमरापुरकर,
कौन
प्रभा देवी में,
अमरापुरकर, इस तरह की हरकतें अगर
समझाए इन लोगों को?
प्र-, प्रभा देवी में,
होती है तो फिर हम कैसे मानेंगे कि देश की आर्थिक राजधानी की हम बात कर रहे हैं, हम उस राज्य की बात कर रहे हैं जहां पर सबसे बड़ा टैक्स पेयर हमें मिलता है। आप लोगों से आगे भी बातचीत करेंगे और उम्मीद करेंगे कि अरविंद भोसले शिवसेना की तरफ से भी हमारे साथ ब्रेक के बाद होंगे, लेकिन शुरुआत अभी
सेठ जी, आपको जानकारी होनी चाहिए कि नए जो नए जो फुट ओवर ब्रिज बनाए गए हैं ऑलरेडी, कुर्ला, कुर्ला एलटीटी, विले पार्ले, खार का भी इन प्रोसेस है, तो ऐसा नहीं है कि नहीं हुआ है।
आप कह रहे हैं हम इंक्वायरी बैठाएंगे, अगली इंक्वायरी कब बैठाएंगे आप? ये निहायत गैर जिम्मेदार अप्रोच है और इसके लिए इनके खिलाफ पूरी की पूरी पॉलिटिकल बिरादरी को खड़े होना चाहिए।
ये सारे नए फुट ओवर ब्रिज ऑलरेडी बन चुके हैं।
तौर पर
वहीं पे एक बहुत बड़ा डॉक्टर उसमें गिर, मैनहोल में गिर के मर गया था, और वो तो बीएमसी की जिम्मेवारी है।
अमरापुरकर, अमरापुरकर,
कौन
प्रभा देवी में।
अमरापुरकर।
समझाए इन लोगों को?
आज का हमारा सवाल hum to puchenge में है, क्या मुंबई में रेलवे ब्रिज पर भगदड़ से हुई मौत के लिए सरकार को जिम्मेदार ठहराना जायज है? बड़ी संख्या में हमें एसएमएस और ट्विटर पर जवाब मिल रहे हैं। छियालीस फीसदी लोगों का जवाब हाँ में है कि हाँ जिम्मेदार है। वहीं चौवन फ़ीसदी लोगों का जवाब यह है कि वो जिम्मेदार सरकार को नहीं मानते हैं। यही सवाल हमने ट्विटर पर किया था और हमें जवाब मिला है चालीस फ़ीसदी हाँ में और साठ फ़ीसदी ना में। यहाँ पर कंज्यूमर वॉइस को सुनना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो आम आदमी जो आज भगदड़ में मारा गया या फिर अस्पताल में भर्ती है, उनकी आवाज़ श्रीराम खन्ना हमारे साथ है। श्रीराम खन्ना जी, क्या इस सरकार ने रेलवे को मुनाफे में लाने के अलावा कुछ और भी किया है? आपको नजर आता है कि सुविधाएं बेहतर की हों ताकि यात्रियों को दिक्कतें कम हो? ऐसा लग रहा है कि किराया बढ़ा दिया है, जिंदगी उस किराए से भी सस्ती नजर आती है।
देखिए, जब से भाजपा की सरकार आई है तब से रेलवे के किराए बराबर बढ़े हैं और ये वायदा किया गया था कि हम सुविधाओं का विस्तार करेंगे और उनको सुधारेंगे और सेफ्टी बढ़ाएंगे, परंतु देखा हमने यह है कि पिछले कुछ महीनों में लगातार एक के बाद एक रेल हादसों में सैकड़ों मुसाफिरों की जान गई है। और आपको याद होगा कि सुरेश प्रभु जो रेल मंत्री थे, उन्होंने अपना इस्तीफा इन रेल हादसों के कारण दिया और अब नए रेल मंत्री आए हैं और ये दिखाता है।
हम्म।
और इतने साढ़े तीन साल में जितनी मौतें रेलवे में एक्सीडेंट्स के कारण हुई हैं, उसमें एक आदमी को पनिश नहीं किया गया, अभी तक सजा नहीं दी गई है।
हम्म।
और अब वो कह रहे हैं कि हम नई इंक्वायरी बैठाएंगे।
हम्म।
आज जो हादसा हुआ है वो भी रेलवे का हादसा है और वो उ-, उसी कड़ी से जुड़ा हुआ है। फर्क इतना है कि कोई हादसे हुए हैं लेवल क्रॉसिंग पे, कुछ हादसे हुए हैं र-, पटरी के उतर जाने से, कुछ हादसे हुए हैं एक्सीडेंट से, और ये हादसा हुआ है रेलवे की प्रॉपर्टी पर, रेलवे फुट ओवर ब्रिज के ऊपर, जो कि केवल दो मीटर चौड़ा है और उसमें हजारों लोग रोज वहां से गुजरते हैं।
हम्म।
और ये मांग कई सालों से हो रही है कि उसको दो मीटर से छह मीटर में कर दिया जाए और ये मांग मान ली गई और पैसे, पैसे एलोकेट कर दिए गए, परंतु इन अधिकारियों का और रेल मंत्रालय के ऑफिशियल्स का इतना, अ, इनसेंसिटिव रवैया है कि जो आज की जरूरत है इसको दो साल से वो टालते आ रहे हैं और शायद वो इस हादसे का इंतजार कर रहे थे कि हादसा हो और हम इसको बनाना शुरू करें।
हम्म। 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 अग्निहोत्री साहब, आप सुन रहे हैं कंज्यूमर वॉइस जो आवाज बता रही है वो ये बता रही है कि किराया बढ़ने के अलावा कुछ नहीं किया गया है रेल यात्रियों की सुविधाएं बढ़ाने के एवज में। सिर्फ और सिर्फ हादसे हुए हैं, वो स्टैम्पर्ड हुए हैं, ट्रेन के हादसे हुए हैं, पटरी से उतर गई है या फिर दूसरे तरह के वाक़े जिसमें आम आदमी की जान चली गई है। जरा आप बताइए, आप रेलवे में रहे हैं, आखिर बजट मंजूरी होने के बाद ही टेंडर प्रक्रिया आगे क्यों नहीं बढ़ पाई? आपके नजरिए में दिक्कत कहां पर आई जो आखिरकार इन 22 मौतों की वजह बनी?
ये जो फुट ओवर ब्रिज है ये रेलवे स्वयं बना लेती है, इसके लिए कोई टेंडर नहीं निकालना पड़ता। इसको सिर्फ खड़ा करने के लिए टेंडर निकालना पड़ता है। पुल बनाने के कारखाने हैं बड़े-बड़े रेलवे के पास, और ये लोहे का पुल रेलवे के कारखानों में ही बनता है, तो उसमें तो कोई हमें दिक्कत नज़र नहीं आती।
तो आखिर इसको ना बनाने के पीछे आपको और क्या लगता है, मंशा क्या है?
सिर्फ हमको जो दिक्कत नज़र आती है, नहीं, ऐसा है कि जहाँ पे पुल था उसको चौड़ा नहीं किया जा सकता है
हम्म
नया बना
और उसके बगल में बनाने की जगह है कि नहीं, और बगल में बनाने से वो प्रयोग के लायक हो।
नया बना देते सर, पैरेलल बना देते, दो साल तो बहुत लंबा वक्त होता है, दोनों ही चीजें हो सकती थी, दोनों चीजें हो सकती थी। इस बात से तो आप इत्तेफाक रखते हैं, चाहे आप, आप गुंजाइश है तो उसको चौड़ा कर देते या फिर उसके पैरेलल में ही एक और फुट ओवर ब्रिज बना देते, इस बात से इत्तेफाक रखते हैं आप?
हाँ, वो हो सकती थी। हाँ, चौड़ा तो नहीं किया जा सकता, वो तो संभव नहीं है, चौड़ा नहीं किया जाता, बगल में बनाने की संभावना है, लेकिन वो भी क्योंकि बम्बई हम भी पोस्टेड रहे हैं काफ़ी दिन, वो इतनी सक्रिय सब चीज़ें हैं और ऐसी कनेक्टेड है एक दूसरे से कि
हम्म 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 हम्म
तो करना तो होगा भाई।
वो आप
नहीं नहीं सर, अग्निहोत्री
अरविंद भोसले आ रही हूं मैं आपके पास।
एक्चुअली किसी कुर्सी पे बैठ के नहीं तय कर सकते, साइट पे जाकर ही तय करना होगा।
साहब ये क्या आर्गुमेंट है? आप लोग नहीं नहीं, रेलवे के पास दुनिया के सबसे बेहतरीन मैकेनिकल इंजीनियर हैं। ये सारी दुनिया मानती है कि जमालपुर से जो पढ़ के आते हैं उनके टक्कर के कोई मैकेनिकल इंजीनियर होता नहीं। और अब सकरी हो चाहे चौड़ी हो, बम्बई है तो अपनी ही। और पैंतीस फीसदी आपकी ट्रेनें, पैसेंजर ट्रैफिक उन्हीं, उन्हीं उसी मुंबई लोकल पे चलता है, तो उसको एकदम एकदम पेंडिंग रखने का क्या आर्गुमेंट है? यानी अभी मैंने इनसे श्रीमान जी से, बीजेपी के प्रवक्ता जी से कहा कि साहब आपने टेंडर कर दिया तो आपके काम की इतिश्री हो गई। आप अगला कदम, श्री राम जी ने बिल्कुल सही बात कही कि आप में केवल इनसेंसिटिविटी है, इसकी वजह से ये लोग नहीं कर रहे हैं। अब आप तो चूंकि उसके प्रोफेशनल एक्सपर्ट हैं।
अरविंद भोसले, अरविंद भोसले, आखिर क्यों नहीं बन पाया फुट ओवर ब्रिज दूसरा, या फिर ये चौड़ा क्यों नहीं हो पाया? अगर टेंडर निकलने की प्रक्रिया में देरी हो रही थी तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेता है? आप वो पार्टी है जो लगातार ये कहती रही है कि अगर इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाता तो आज फुट ओवर ब्रिज बन गया होता, पैरेलल या फिर ये चौड़ा हो गया होता और 22 मौतें नहीं होती है। और आपकी पार्टी ये कह रही है कि ऐसे में जिन लोगों को इस मामले में दोषी पाया जा रहा है या जो पहली नजर में दोषी हैं उन पर हत्या का मुकदमा लगना चाहिए। क्या आप इस बात से आप भी इत्तेफाक रखते हैं?
इत्तेफाक इसलिए रख रहा हूँ मैडम, ये जो 22 मौतें हो चुकी है ये हादसा नहीं है, ये रेल प्रशासन द्वारा किया गया हत्याकांड है।
पहले तो ये बताइए जिम्मेदारी किसकी है यहाँ पर, चूक कहां पर हुई है?
मैं वही, मैं, मैं वही बोल रहा हूँ कि ये हादसा नहीं है, रेल प्रशासन किया गया द्वारा किया गया हत्याकांड है। और ये इसलिए है, आप मुझे पर्याप्त समय दीजिए, मैं थोड़ा बारिश की वजह से यहाँ पे पहुंचने मुझे लेट हो चुका है कि पिछले 15 सालों में लगभग 38 से ज़्यादा पत्र व्यवहार हो चुका है राइटिंग में, और पिछले 3 सालों में जैसे से मुंबई रेल के डायरेक्टर जो नए नए आ चुके हैं उनके साथ 4 बार वहां पे विजिट हो चुकी है।
हम्म
और जो वहां के सांसद है अरविंद सावंत और राहुल शेवाले, वहां के विधायक जो अजय चौधरी, उनके द्वारा वहां पर लगभग 12 बार हमने राइटिंग में पिछले 3 सालों में हमने लिखित में दिया था कि यहाँ पे दुर्घटना हो सकती है।
हम्म
मैं आपको बताना चाहता हूं, 106 साल पुराना,
सुरेश नखुआ जी सुन रहे हैं आप अरविंद भोसले की आवाज को? सुरेश नखुआ जी रिएक्ट करिए, वो कह रहे हैं कि हम लगातार बोल रहे थे कि शुरुआत कराइए, शुरुआत कराइए, आपने कुछ किया ही नहीं।
106 साल मेरी मेरी बात तो पूरी करने दीजिए प्रीति मैडम, मुझे मेरी बात पूरी करने दीजिए।
सर सर सुन लिया, सर समझ गए, आप
मैडम इसका
106 साल पुराना ये ब्रिज है
लगातार शिकायत करते रहे, आपकी शिकायत पर ध्यान नहीं दिया गया और हालात ये हुए कि आज 22 लोग उस भगदड़ का शिकार बने हैं।
कि हमने, मैडम मेरी मेरी बात पूरी करने दीजिए, मेरी मेरी बात पूरी करने दीजिए।
सर एक मिनट, आप आपकी इस बात पर ही, आपकी बात को आगे ले जा रहे हैं। सुरेश नखुआ,
नहीं, इसका अप्रूवल भी हो गया था और इसकी रिक्वेस्ट 2015 में आई थी एंड बिफोर बजट इसको अप्रूव भी कर दिया गया था।
नहीं नहीं नहीं, अप्रूवल नहीं हुआ था। सुनिए, रेल प्रशासन ये कह रहा था कि हमारे पास खर्चा करने के लिए पैसा नहीं है।
और इसका जो काम है फुट ओवरब्रिज का,
रेल माजी रेल मंत्री जो भूतपूर्व रेल मंत्री है सुरेश प्रभु जी, उन्होंने ये सोशल मीडिया पे भी उन्होंने डिक्लेयर किया है कि मैंने दो साल पहले इसको अप्रूवल दिया था, रेल प्रशासन का कहना था कि हमारे पास पर्याप्त पैसा नहीं है। जब आपके पास एक लाख पांच हजार करोड़ रुपया बुलेट ट्रेन के लिए है, तो इस दो करोड़ रुपए के काम के लिए, तो आठ करोड़ रुपए के काम के लिए आपके पास पैसा नहीं था। अभी आपके कुछ अधिकारी कह रहे थे हमारे पास जमीन नहीं थी। अरे आप जब चाहते हो तो
आप
अब सुरेश नखुआ साहब जवाब दीजिए।
मुंबई समृद्धि मार्ग निर्माण करते हो। मुंबई में देखिए, मैं राजनीति करना चाहती हूँ, लेकिन मेरे पहले मेरी मुझे मेरी बात पूरी करने दीजिए, मेरी मुझे बात पूरी करने दीजिए।
आप गणित में फेल होते हो तो आप इतिहास पढ़ना बंद कर दोगे, वैसे नहीं होता है। या बुलेट ट्रेन और ये फुट ओवर ब्रिज दो अलग-अलग चीजें हैं।
प्रीति मैम, मैं और एक बात कहना चाहता हूं आपके द्वारा, मैं आपके द्वारा एक बात पूरी करना चाहता हूं।
आप एक विषय में फेल हो जाते हो तो आप दूसरा विषय पढ़ना बंद कर दोगे, वैसे नहीं होता है।
एक सौ, एक सौ छह साल पुराना ये ब्रिज है, ये मेरे पास डिटेल है, मैं आपको दिखाना चाहता हूं जानबूझ से। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इसको बनाया था। सौ साल पूरे होने के बाद उन्होंने लिखित में चार बार दिया इस देश के सरकार को कि ये ब्रिज सौ साल से ज्यादा हो चुका है।
सर ये मत बताइए, ये सब जानते हैं 106 साल पुराना ब्रिज है। और सुन लीजिए सर, अभी हाल ही में प्रभा देवी आप ही की पार्टी ने नाम प्रो, प्रो, प्रोजेक्ट किया क्योंकि वहां पर प्रसिद्ध मंदिर है, वोट बैंक के लिए आपने ये सब किया।
और, और उतनी ही बात नहीं मैम, प्रीति मैम, मुझे, मुझे थोड़ा समय दो।
ये सब मत बताइए सर, जितने जिम्मेदार आप दूसरे को ठहरा रहे हैं उतने जिम्मेदार आप जरा अपने गिरेबान में झांकेंगे तो आप भी होंगे।
प्रीति जी मैम, मुझे, मुझे, प्रीति जी मैम,
आप ये बताइए ना
नहीं,
एक बात ऐसी है
कि आखिर
इन्होंने दुकानें, एक मिनट, एक
कि सिर्फ
नाम बदलने के अलावा तकदीर
मिनट प्रीति,
एल्फिंस्टन नहीं, Curry
और तस्वीर क्यों नहीं बदली इस फुट
शिवसेना, एक मिनट, एक
road,
ओवर ब्रिज की?
मिनट, शिवसेना वालों ने वहां पे उस फुट ओवरब्रिज पे दुकानें को खुलवाई हुई, हॉकर्स को क्यों बैठाया हुआ है आपने?
Curry road, Dadar, Shivdi, Chinchpokli, Cotton Green, ये और काफी ब्रिजेस है। इससे ऊपर भी हमने जवाब उठ, ये और भी ब्रिजेस है, इसके ऊपर हमने सवाल खड़े किए हैं कि ये लो, ये जो ब्रिजेस है ये अगर गिर जाएंगे तो इससे भी, इससे भी बड़ा हादसा होगा।
नहीं नहीं नहीं, आप सुनिए, आप सवाल इग्नोर नहीं करिए। भोसले साहब, भोसले साहब, अरे सुनिए, आपने उस सड़क पे क्यों बैठा रखा है हॉकर्स?
करी रोड, चिंचपोकली, दादर, शिवडी, कॉटन ग्रीन, ये पांच ब्रिज तो इसी इलाके में है जो सौ साल से भी ज्यादा बड़े हैं, इनकी उम्र है।
आपके लोग, आपके मुकामी जो आ, शाखा प्रमुख हैं वो क्यों बैठाते हैं वहां? बेकार की बात करते हैं।
और हमने इसके ऊपर भी सवाल खड़े किए हैं और फिर भी रेल, रेल प्रशासन इसके ऊपर ध्यान देना नहीं चाहता। इससे भी बड़ी और दुर्घटना हो सकती है अगर ब्रिज अगर समझो गिर जाए तो। और मेरे पास मैं आपको बताना चाहता हूँ, सीएजी की रिपोर्ट में 2015 में लिखा गया था।
नखुआ साहब जवाब दीजिए, आप पर आरोप लग रहे हैं कि और भी हादसे होंगे और भी इसी तरह के स्टैम्पेड होंगे जिसके जिम्मेदार आप लोग होंगे।
इसका भोसले साहब, इसका ऑलरेडी सारे ब्रिजों के ऑर्डर दे दिए गए हैं, सारे ब्रिजों का स्ट्रक्चरल चेकिंग करने के, और बहुत जल्द होगा।
अरे नहीं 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 नहीं, आप गलत मत बोलिए, आप गलत मत बोलिए। रेल मंत्री ने खुद आज कहा, रेल मंत्री ने मुंबई में आज खुद कहा है कि किसी भी ब्रिज का हमने ऑडिट नहीं किया था, इसके आगे हम ऑडिट करेंगे।
लेकिन जो एनक्रोचमेंट होती है,
आप गलत जानकारी मत दो, आप गलत जानकारी दो मत। मैं राजनीति करना नहीं चाहता, लेकिन मैं दोबारा मैं आपसे विनती करना चाहता हूं हाथ जोड़ के कि करी रोड, मेरी मेरी बात पूरी करने दीजिए, मेरी बात पूरी करने दीजिए।
हाँ तो मैंने क्या कहा, मैंने क्या कहा, आप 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 समझे, आप आप सुनिए नहीं, आपने सुना नहीं, मैंने कहा कि सारे ऑर्डर दे दिए गए हैं ऑडिट करने के लिए, आप जरा पहले सुनिए फिर बोलिए।
रेल प्रशासन ने ये कहा है कि हमने पिछले कई सालों में किसी भी रेल के ब्रिज का ऑडिट किया नहीं है। और मैं दोबारा कहना चाहता हूं, आपका जो न्यूज़ 18 का जो सब स्टाफ है, जो कैमरामैन रिपोर्टर है, जिस स्टेशन से आते जाते हैं, करी रोड नजदीक स्टेशन है, ये तो और भी बड़ा भयानक स्टेशन हो चुका है। करी रोड, चिंचपोकली, टॉटन ग्रीन, शिवड़ी, दादर, ये इतने बुरे स्टेशन हो चुके हैं, इसके ब्रिज बुरे हो चुके हैं, सौ साल से ज्यादा इसकी उम्र हो चुकी है, ये कभी भी नीचे गिर सकते हैं और इससे भी बड़ी भयानक दुर्घटना हो सकती है।
प्रियंका प्रियंका, यहाँ पर मैं आपको लेकर आना चाहूँगी। तीन साल पुरानी बीजेपी की सरकार है, लेकिन ये पुल, ये फुट ओवर ब्रिज 106 साल पुराना है और ऐसा नहीं है कि इन तीन सालों में ही इस पर रोजाना तीन लाख लोग ट्रैवल कर रहे हैं, अप डाउन कर रहे हैं। आखिर आपकी सरकार ने क्यों इस पर कदम नहीं उठाया? इसके चौड़ीकरण या फिर इसके पैरेलल में फुट ओवर ब्रिज बनाने के बारे में क्यों नहीं सोचा?
नहीं, मैं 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 बस एक चीज़ यहाँ पे आपको मुंबई के संदर्भ में बताना चाहती हूँ। लोअर परेल हो, एल्फिंस्टन रोड हो, करी रोड हो, शिवरी हो, इन सब का जो डेवलपमेंट हुआ है वो करीब पिछले 10-15 साल में हुआ है। तो ये जो ट्रैफिक इंक्रीज भी हुआ है रेलवेज में और लोकल ट्रेन की ट्रैवल में, वो भी उसी कार्यकाल में हुआ है।
हम्म।
तो अब जो भी आपके टेलीविजन चैनल के ऑफिसेज रहे हों और बाकी सारे न्यूज़ चैनल्स के ऑफिसेज हों, वो हाल ही में बनकर आए हैं। तो जब पॉपुलेशन बढ़ता है और एक्टिविटी बढ़ती है तो हाँ बिल्कुल हर हर आ, सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि उस पर ध्यान दें।
यानी कि आपकी जिम्मेदारी भी बनती है, आपकी जिम्मेदारी भी बनती है, आप मानती हैं इस बात को?
दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि देखिए, मैं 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 एक मिनट, मैं प्रीति जी मैं कंप्लीट तो कर लूं। मैंने मैं कहीं भी अपनी जिम्मेदारी से पीछे नहीं हट रही हूं। मैं आपको बार बार एक चीज याद दिलाना चाह रही हूं, ये सारी जिम्मेदारियों का हवाला दिया गया था 2014 के चुनाव में, महाराष्ट्र के चुनाव में हमारी हमें सारी जिम्मेदारियां याद दिलाई गई थी। उस जिम्मेदारियों को बार बार याद दिलाकर भारतीय जनता पार्टी ने इस पे वोट बटोरे थे। तो आज जब मुंबई की जनता ने आपको इतने बड़े नंबरों से आपको पार्लियामेंट में पहुंचाया और आपको असेंबली में जितवाया, तो क्या आपकी जिम्मेदारी नहीं बनती है? तीन साल से अब आपके सामने पता चल रहा है कि कितना सुरेश प्रभु जी के पास बार बार, और सिर्फ शिवसेना ही नहीं, वहां के जो कम्यूटर्स हैं वो भी उनको लिख रहे थे, 2015 से लिख रहे हैं, पर किसी तरीके का काम नहीं हुआ है।
प्रियंका, लेकिन इस पूरी बातचीत में एक बात जो साफ हो रही है वो ये कि जब आप सत्ता पक्ष पर रहते हैं तब आप चुप रहते हैं, आप जब विपक्ष में जाते हैं तब आप ये कहते हैं, तब आप ये कहते हैं कि हाँ हमें करना चाहिए था, हमने नहीं किया।
अभी मैं फिर से आपको, मैं बिल्कुल नहीं, नहीं, मैं बिल्कुल अपनी जिम्मेदारी से पीछे नहीं हटूंगी। नहीं, मैं जिम्मेदारी से मैं पीछे नहीं हट रही हूँ।
आप ये सोचिए ना, मैं आपकी बात नहीं कर रही, मैं बीजेपी की बात कर रही हूँ, कांग्रेस की, शिवसेना वोट बैंक के लिए नाम बदल दिया, लेकिन उस
नहीं, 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 मैं, मैं, मैं आप, हाँ, आप, आप ये सवाल आप बीजेपी से
ढाई
पर जिस तरह का
पूछिए,
साल से पहले
काम होना चाहिए
हाँ पूछिए।
आपने आपने कहा कि एरिया का
था उसकी जिम्मेदारी नहीं ली।
और आप
डेवलपमेंट लास्ट
आज बुलेट ट्रेन
ऐसे में सवाल
10-12 साल में हुआ
के लिए आप
उठता है
है, तीन साल पहले तो
बजट
कि आखिर आप
आपकी
निकाल सकते
लोग
सरकार थी सर।
हैं।
अपनी राजनीतिक रोटियाँ सेकने के लिए आम लोगों की जान को जोखिम में डालते हैं और आज 22 लोगों की जान चली गई है, जिनके लिए नाम ले लवा सिर्फ और सिर्फ वो 22 परिवार जहाँ पर उनकी मौत हुई है।
आप।
बाकी दो चार दिन यहाँ पर इस तरह आप लोग भी बयानबाजी करेंगे और उसके बाद एक समिति बिठा दी जाएगी जिसका कोई नतीजा नहीं आएगा। पहले भी इस तरह के ट्रेन हादसे, स्टैम्पेड की घटनाएँ हुई हैं, नतीजा सिफर ही रहा है। एक
मुंबई में आज खुद कहा है कि किसी भी ब्रिज का हमने ऑडिट नहीं किया था, इसके आगे हम ऑडिट करेंगे। आप गलत जानकारी मत दो, आप गलत जानकारी दो मत। मैं राजनीति करना नहीं चाहता, लेकिन मैं दोबारा मैं आपसे विनती करना चाहता हूँ हाथ जोड़ के कि तरी रोड, मेरी मेरी बात पूरी करने दीजिए, मेरी बात पूरी करने दीजिए।
हाँ तो मैंने क्या कहा, मैंने क्या कहा, आप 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 समझ, आप आप सुनिए नहीं, आपने सुना नहीं। मैंने कहा कि सारे ऑर्डर दे दिए गए हैं ऑडिट करने के लिए, आप जरा पहले सुनिए फिर बोलिए।
रेल प्रशासन ने ये कहा है कि हमने पिछले कई सालों में किसी भी रेल के ब्रिज का ऑडिट किया नहीं है।
hum to puchenge में एल्फिंस्टन रोड हादसे में जिस तरह के लगातार 22 लोगों की जानें गई हैं और न जाने ये आंकड़ा कब बढ़ जाए, इसकी भी आहट बनी हुई है। इसमें हमने सवाल पूछा आपसे आज, क्या मुंबई में रेलवे ब्रिज पर भगदड़ से हुई मौतों के लिए सरकार को जिम्मेदार ठहराना जायज है? आपके एसएमएस और ट्विटर पर लगातार हमें जवाब मिल रहे हैं। सैंतालीस फीसदी लोगों का हमें जवाब है, वहीं तिरपन फीसदी लोगों का नहीं में जवाब है। यही सवाल हमने ट्विटर पर भी पूछा था, चालीस फीसदी लोगों का हाँ में जवाब है और साठ फीसदी लोगों का ना में जवाब है। अरविंद भोसले जी, मैं एक बार फिर से आपके पास आऊँगी। ब्रेक से पहले आप बोल रहे थे कि ये सामूहिक नरसंहार है और सरकार के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की मांग आप करते हैं, अभी भी आप इस बात पर टिके हुए हैं?
जी हाँ जरूर, इसी बात पे इसलिए टिका हूँ कि पिछले तीन सालों में ये लिखित में देने के बावजूद भी।
ठीक है, तो आप बारिश की वजह से आपको याद ही होगा, आपको याद होगा, रुक जाइए सर, अगला हिस्सा तो सुन लीजिए। तो बारिश की वजह से आपको याद होगा वो डॉक्टर अमरापुरकर, डॉक्टर अमरापुरकर, जाने माने डॉक्टर जिनकी मेन होल में डूबने से मौत हो गई थी। तो ऐसे में क्या बीएमसी और शिवसेना के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज नहीं होना चाहिए?
मैडम आपने काफ़ी अच्छा सवाल पूछा है। वहाँ के जो सीसीटीवी फुटेज मिले हैं तो जो लोकल जो कोई लोग रहे थे ना, उन्होंने वो गटर का ढक्कन निकाला था, बीएमसी ने नहीं निकाला था। आप देख लो, ये सब आ चुका है सामने कि जब पानी भरा था तो वहाँ के जो लोग रहते बाजू पड़ोस में, उन्होंने ढक्कन निकाला था। बीएमसी जब वो ढक्कन निकालती है मैनहोल का तो उसकी पूरी प्रिकॉशन लेती है। सीसीटीवी फुटेज में आ चुका है और इसके ऊपर करीबन चार तरफ से फुटेज मिल चुके हैं।
ये सब कुछ हो रहा था, वहाँ के लोकल लोगों ने मेल होल का ढक्कन निकाल दिया, तो बीएमसी क्या कर रही थी? बीएमसी क्या कर रही थी? बीएमसी का काम क्या है?
मेरी बात सुनिए ना, मेरी मेरी बात तो सुनिए ना।
बीएमसी की जिम्मेदारी क्या है?
जब बीएमसी जब मैन होल का, जब बीएमसी जब बीएमसी मैन होल का ढक्कन निकालती है तो उसकी प्रिकॉशन लेती है, उसके ऊपर जाली वाली रख देती है सब, उसकी पूरी प्रिकॉशन ले लेती है, उसकी पूरी प्रिकॉशन
जब आपने ऊपर बात आए तो हम हम तो जिम्मेदारी नहीं लेंगे। दूसरा जब बात करता है तो उसके खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज हो जाए। सर, ये दोहरी मानसिकता नहीं चलेगी यहाँ पर, दोहरी मानसिकता नहीं चलेगी। शेषनारायण जी,
नहीं नहीं, आप आप जब अपना यानी एक सही बात बंबई में बारिश में चलना आपकी वजह से बीएमसी पे शिवसेना का कब्जा कितने वर्षों से है और उसका नतीजा ये है कि शहर में जरा सा बारिश होते ही चलना दूभर हो जाता है और उसके लिए आप प्रश्न नहीं दूसरे एक बात नहीं नहीं प्लीज प्लीज ना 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 अब आप बात सुनिए।
बीएमसी ले लेती है। अरे रेल के हादसे पर आज बात कीजिए ना, बीएमसी के लिए आप लगातार बातें करो, हम तैयार है उसके लिए, हम उसके लिए तैयार है, हम जवाबदेही लेंगे, हम लोग तैयार है उसके लिए।
हर सड़क पे इस हादसे वाले फुट ओवरब्रिज सहित नहीं नहीं आप शांत करो शांत करो।
आज आप जिस बात के लिए आए उसके ऊपर तो जरा बात करो। ये जानबूझ के नरसंहार हुआ है, ये जानबूझ के हत्या की गई है, ये जानबूझ के हत्या की गई है।
नहीं नहीं सुनिए, आपने हर जगह आपके गुंडों ने, आपके जो मुकामी गुंडे हैं उन्होंने हर जगह पे हॉकर्स को बैठा रखा है और उसकी वजह से आधी सड़क कब्जा हो गई है।
और पिछले तीन सालों में लगातार ये प्रशासन के नजर में लाने के बावजूद भी प्रशासन ने जो अनदेखी की थी, उस अनदेखी की वजह से सब हो चुका है, अनदेखी की वजह से सब हो चुका है।
उनके लिए आप लोग क्या करते हैं? नहीं नहीं, आपने जो सड़कों पे आपके शिवसेना के जो गुंडों ने कब्जा कर रखा है उसका क्या इलाज है, उसके बारे में कुछ सोचते हैं आप?
आप भी इस बात को नकार नहीं सकते हो। ये जानबूझ के जानबूझ के लोगों को मरने के लिए ढकेल दिया गया है और ये मुंबई में रोज मर रहा होता है। आज सिर्फ एक दुर्दैव था कि लोगों के
क्या होता है?
क्या होता है अरविंद भोसले जी, क्या होता है मुंबई में?
साथ तकदीर नहीं थी, मुंबई, मुंबई में लोगों के साथ तकदीर नहीं थी।
दोबारा बोलिए जरा, क्या होता है मुंबई में, जरा बोलिए।
मैं वही बोल रहा हूं कि मुंबई में रोजाना होता है, सिर्फ एक दुर्भाग्य की बात है, लोगों के साथ में तकदीर नहीं थी।
हाँ,
लोग तकदीर के भरोसे पे चलते हैं मुंबई में,
तो आ,
तो आप क्या कर रहे हैं?
लोग भगवान भरोसे चलते हैं।
आप क्यों बैठे हैं
इसलिए हम लोग कहना
तो इस
वहां भैया?
चाहते हैं कि पिछले तीन सालों में
आप क्यों ख... फिर आप छोड़िए ना सब कुछ,
हद है भाई।
लगातार, पिछले, पिछले तीन सालों में लगातार ये लिखित में देने के बावजूद भी, ये लिखित में
आप छोड़िए ना सब कुछ। फिर आप क्या
नहीं तो प्रीति
देने के बावजूद भी
बीजेपी को या दूसरी पार्टी
जी,
प्रशासन ने यहाँ पे अनदेखी
को कटघरे में खड़े
प्रीति जी,
की थी और इसलिए प्रशासन के ऊपर
करने के लिए वहां पर हैं?
नहीं नहीं प्रीति जी,
मनुष्यवध का गुना दाखिल होना चाहिए।
जिम्मेदारी आपकी कोई नहीं है। प्रियंका रिएक्ट करिए।
नहीं नहीं प्रीति जी, इनसे
इसलिए मनुष्य का मनुष्यवध का
मुंबईकर अपनी
पूछिए कि
गुना, गुना दाखिल होना
तकदीर पर जी
अगर, अगर
चाहिए, हमारी मांग है।
रहा है वहां पर, यह कहना है अरविंद साहब का।
मुंबई की जनता, नहीं नहीं, अगर मुंबई की जनता अपनी तकदीर के हिसाब से चलती है तो आप वोट, तो आप वोट बटोरने क्यों आते हैं मुंबई करों से?
क्या बोल रहा हूँ? और इससे आगे भी आपसे मैं दरख्वास्त करना चाहता हूँ।
मुंबई करों से कह दीजिए आपकी तकदीर के हिसाब से ये सिटी चलेगी।
अरे मैडम, क्यों बीच में आप राजनीति लाती हो? आप लोगों के साथ में रहो ना, आप क्यों यहाँ पे राजनीति लाना चाहती हो?
नहीं, राजनीति की बात ही नहीं है, आपने किस हिसाब से कहा? नहीं नहीं, मैं माफी, नहीं नहीं, देखिए सर, मैं भी मुंबई की हूँ, नहीं नहीं, हम लोग लोगों के साथ हैं, मैं बिल्कुल लोगों के साथ हूँ सर, मैं लोगों के साथ हूँ, पर जब आप अपनी जिम्मेदारी से पीछे हटते हैं, जब आप वोट लेकर आते हैं, जब आप जीत कर आते हैं, जिम्मेदारी लोगों से लेकर आते हैं, तो वो जिम्मेदारी कौन तय करेगा?
आप लोगों के साथ में रहो, आप लोगों के साथ में रहो, आप राजनीति मत करो। मैं तो आपसे विनती करता हूं कि दादर, शिवड़ी, करी रोड, कॉटन ग्रीन, चिंचपोकली, ये ब्रिज भी और भी बदतर होने वाले हैं, वहां पे ध्यान दो, सुधार लाइए वहां पर तुरंत। कभी भी हादसा हो सकता है, अभी हम लोग बात कर रहे हैं उस समय भी हादसा हो सकता है, इतनी बद से बदतर वहां पे हालत है, वहां पर उतनी बद से बदतर हालत है।
आप ये कह देंगे तकदीर के भरोसे चलो, बीएमसी में, बीएमसी में करप्शन एक तरफ, आज आप सरकार से, आज आप सरकार छोड़ने को तैयार हैं, आज आप सरकार छोड़ने को तैयार हैं इस मुद्दे पर, आप सेंटर से सपोर्ट विड्रॉ करने को तैयार हैं, आप स्टेट से विड्रॉ करने को तैयार हैं, तो ये दोगली बात करना सुहाता नहीं है।
मैं क्या कह रहा हूं कि और पांच ब्रिज ऐसे हैं कि वहां पर हालत और भी नाजुक है, उसके ऊपर ध्यान दो।
हम मुद्दे पर ही बहस कर रहे हैं और मुद्दा ये है कि आप भी इस सरकार में शामिल हैं, आप भी इसके जिम्मेदार हैं।
लोगों की जान के साथ जो प्रशासन, रेल प्रशासन खेल रहा है, उसके ऊपर ध्यान दो।
जितना भारतीय जनता पार्टी जिम्मेदार है उतनी ही शिवसेना जिम्मेदार है। तो क्या आप अपनी जिम्मेदारी से पीछे हटकर आप कहेंगे कि हाँ हम सरकार छोड़ने को तैयार हैं?
लोगों के जान माल के साथ जो प्रशासन खेल रहा है उसके ऊपर ध्यान दो।
आप सरकार नहीं छोड़ते हैं, आप ना ही सेंटर में छोड़ते हैं ना ही स्टेट में छोड़ते हैं और कहते
सुरेश नखुआ जी, लोगों की जान
सीएजी की
हैं मुंबई की
से खेल रहा है
रिपोर्ट है, 2015 की
जनता तकदीर पे चल रही है।
प्रशासन, ये आप पर आरोप है।
सीएजी की रिपोर्ट है
अरे तकदीर पे इसलिए चल रही है क्योंकि
और साथ ही एक बात बड़ी
और सीएजी की रिपोर्ट में
आपने अपनी
कह दी है अरविंद
कहा गया
जिम्मेदारी से
जी ने, वो
था
पीछे
उन्होंने कह दिया है कि
कि जो शिवसेना के
नहीं नहीं,
आज का
सांसदों ने जो सवाल
आपने अपनी जिम्मेदारी
मुंबईकर अपनी
खड़े किए हैं
से कदम पीछे
तकदीर की वजह
उसके ऊपर ध्यान
हटाए हैं।
से जी रहा है।
दो, ब्रिज
वहां पर
सेंटर में पंद्रह
तुरंत
व्यवस्थाएं इतनी
वोट पाने के लिए हाँ हम
सुधारो,
साल तक राज्य में
लचर हो गई हैं।
जिम्मेदार,
उसके ऊपर ही ध्यान नहीं दिया।
कांग्रेस की
वो अपने
जब काम
सरकार थी
घर में रहे तो हादसे का
आता है तो तुम्हारी तकदीर जिम्मेदार।
और ब्रिज 106 साल पुराना है, तो आप लोग क्या कर रहे थे?
शिकार हो जाए, घर से बाहर निकले तो हादसे का शिकार हो जाए, बारिश हो जाए तो वो गटर में गिर जाएगा तब उसकी मौत हो जाएगी, अगर फुट ओवर ब्रिज क्रॉस करता है तो स्टैम्पर्ड हो जाएगी।
अरे हम क्या कर रहे थे, आपने बार बार ये बात की, 25 साल से आप आपका बीएमसी क्या कर रहा है?
यानी कि वो अपनी किस्मत पर ही जी रहा है तो जी रहा है, नहीं तो किसी भी वक्त उसके साथ कोई हादसा हो जाएगा। सुरेश जी रिएक्ट करिए इस पर।
हेलो।
सुरेश जी आवाज पहुंच रही है आप तक?
देखिए आरोप प्रत्यारोपों के बीच में 22 लोगों की जान गई।
हेलो।
चलिए, लग रहा है सुरेश जी तक आवाज नहीं पहुंचा रही।
अरे प्रीति मैम, मैं वही कहना चाहता हूँ कि और भी
शेष नारायण जी, बड़ी
हाँ
पांच ब्रिज जो
ही दुखद बात कही है अरविंद
अभी आ रही है।
है वो काफी बद से
जी ने। उन्होंने कहा कि अपनी तकदीर पर,
नहीं नहीं, ये ये
बदतर हालात।
अपनी तकदीर पर चल रहा है मुंबई का,
ये
और आप जैसे प्रशासन, आपके माध्यम से मैं
इससे बड़ा मजाक क्या हो सकता है।
ये ये बोलने नहीं दे रहे हैं, ये इनसेंसिटिव हैं और इन लोगों को केवल बंबई में वसूली करना और वहां पे लोगों को शोषण करना, यानी एक अकेला ऑर्गेनाइजेशन है जो कि पुअरेस्ट ऑफ द पुअर जो है, जो हॉकर जो 10-20 रुपए के आलू कंदा बेच रहा है, उससे भी ये लोग हफ्ता लेते हैं और हाईएस्ट लेवल पे भी हफ्ता लेते हैं।
प्रशासन से कहना चाहता हूँ कि उसके ऊपर तुरंत ध्यान दो, वरना इससे भी हादसे बुरे होने वाले और वहां पर। नहीं नहीं, अरे आप कहाँ से कहाँ बात को लेके जा रहे हो?
तो इनका ये कल्चर जो है, इसको हर कीमत पे खत्म होने की जरूरत है
अच्छा, तो
मुझे
और बंबई की
अरविंद जी, अरविंद
मुझे मुझे रोना आ रहा है
मुसीबतों के
जी
आपकी इस
लिए जिम्मेवार यही लोग हैं।
चलिए ये बता दीजिए, आप कह रहे हैं प्रशासन जिम्मेदार है, तकदीर लेकर चल रहा है मुंबई का, जब तक जी रहा है जी रहा है, कब उसके साथ हादसा हो जाए कुछ पता नहीं है।
विचारधारा पर।
तो बताइए ना, बीएमसी से कब अलग हो रहे हैं? ऐलान कीजिए, बीजेपी से कब अलग हो रहा है? ऐलान कीजिए इस बात का।
अरे मैडम, आप एक अच्छे एंकर हो, क्यों आप इस राजनीति में जाना चाहते हो?
केंद्र सरकार से आप कब अलग हो रहे हैं?
लोगों के साथ खड़ी रहो, लोगों के साथ में खड़ी रहो।
आपने हत्यारी सरकार कह दिया है।
ये राजनीति के कीचड़ में आप कहाँ पे उतर रही हो? आपसे तो मेरी प्रार्थना, मैं आपसे कहना चाहता हूँ, आज का दिन तो देखो,
राजनीति के कीचड़ में हम नहीं उतर रहे, आप उतर रहे हैं और आप जिस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं, हम तो सवाल
अरे हम तो सवाल पूछ रहे हैं,
आज का दिन तो देखो मैडम।
पूछ रहे हैं उस पर।
हम राजनीति में नहीं, हम सवाल पूछ रहे हैं।
आप काय का सवाल पूछे, आप वो राजनीति के कीचड़ में मत उतरे मैडम।
अरे जब इतना बुरा लग रहा है तो अलग होइए ना, ताकि हम भी आप पर सीधे सवाल पूछ पाए और उनसे जवाब ले पाए।
मैं आपसे वही प्रार्थना कर रहा हूं कि मैं प्रा, अरे बुरा मुझे इस बात का लग रहा है, मुझे बुरा इस बात का लग रहा है कि और पांच ब्रिज है मैडम।
सुरेश जी से हम फिर सीधे सवाल पूछ पाए और आपके भी जवाबों के जरिए उनसे और सवाल पूछ पाए।
आपके न्यूज 18
हाँ हेलो।
ये दोहरा चरित्र सर क्यों अपनाया हुआ है शिवसेना ने?
का सब स्टाफ उसी ब्रिज से आता है, उन्हें पूछ लीजिए आप क्या हालत है।
ये दोहरा चरित्र क्यों अपनाया हुआ है?
मैं क्या बोल रहा हूँ, आपका न्यूज 18 का स्टाफ उसी ब्रिज से आता है, आप जरा उनको पूछो क्या हालत है वहां पर,
सर हमने पूछ लिया,
तो
कभी भी हादसा हो सकता है,
हमने पूछ लिया,
मैं आपसे पूछ रही हूँ,
उसके ऊपर ध्यान दो मैडम।
हमने पूछ लिया।
शिवसेना भी, शिवसेना भी उस सरकार में शामिल है, आपने क्या-क्या कार्रवाई करवाई है और लेटर लिखने के बाद आपने क्या-क्या जिम्मेदारी से कहा है कि हाँ इस पे काम शुरू हुआ है कि नहीं?
आपके सवाल के जवाब तो हम कभी भी दे सकते हैं, उसमें कोई परहेज नहीं हमें। अरे मैडम, मैं वही तो कह रहा हूँ, पिछले तीन सालों में हमने लगभग 26 बार प्रशासन को कहा है, 26 बार पिछले तीन सालों में 26 बार हमने उन्हें चेताया है, हमने लिखित
हमारी तकदीर आप लोगों के ऊपर है, हमारी तकदीर आप लोग वोट मांग मांग कर आपके
श्रीराम
में दिया है,
भरोसे है, और आज आप कहते हो अपनी तकदीर पे जियो।
खन्ना जी रिएक्ट करना चाह रहे हैं। श्रीराम खन्ना जी, श्रीराम खन्ना जी रिएक्ट करना चाह रहे हैं।
हमने लिखित में दिया है प्रशासन को, रेल प्रशासन को
अरविंद जी की बात श्रीराम
तकदीर
कि ब्रिज में सुधार
खन्ना जी अगर
की बात कर रहे हैं।
लाइए,
आपने सुनी है, श्रीराम खन्ना
अरे लिखने, लिखने
कुछ भी हादसा हो
जी
से आपकी
सकता है।
अगर आपकी आवाज सुन रहे हैं तो बताइए कि मुंबईकर अपनी तकदीर पर चल रहा है।
जिम्मेदारी खत्म हो गई क्या? काम जब तक खत्म नहीं होता तब तक आपकी जिम्मेदारी होती है।
श्रीराम खन्ना जी, आप तक आवाज पहुंच रही है?
क्या क्या आपने मुझसे पूछा है?
हाँ पहुंच रही है आप।
सुरेश जी, तकदीर पर जी रहा है मुंबईकर, नहीं तो कभी भी कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है उसके साथ।
हाँ बोलिए।
ये अरविंद जी कह रहे हैं, आपके सहयोगी।
नहीं नहीं, बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। मुंबई, मुंबई अपने तकदीर पे नहीं चल रही है। मुंबई में एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड सरकार है, उस पे चल रही है। मुंबई सरकार चला रहे हैं और मुंबईकर चला रहे हैं।
अरे साहब, इतने सालों से ये सब काम के पीछे लगे लोग।
अब जो हादसा हो गया है बहुत दुर्भाग्यपूर्ण हादसा है।
तो जिम्मेदारी कौन लेगा इन
और जैसे
रेल यात्रा संघ जो है, रेल प्रवासी संघ है, जो ट्रैवल करते वो भी पीछे लगे।
दुर्घटनाओं की? ये सरकार लेगी कि नहीं? अपनी जिम्मेदारी का दायित्व संभालेगी कि नहीं?
प्रियंका जी प्रियंका जी आप भूल गए 106 साल पुराना ब्रिज है उसमें से पैंसठ साल आपने राज किया है।
हाँ हाँ बिल्कुल नहीं, मैं कुछ भूली नहीं हूँ, मैं कुछ भूली नहीं हूँ।
आप समझ रही हैं मतलब?
कोई मतलब देखिए, हम अपनी ज़िम्मेदारी से कंधा नहीं झाड़ रहे हैं, पल्ला नहीं झाड़ रहे हैं, पल्ला तो आप लोग झाड़ रहे हैं।
हाँ तो हाँ तो पैंसठ साल आपने राज किया है तो आप ज़िम्मेदारी की तो बात ही मत कीजिए।
साढ़े तीन साल में आप लोग बुलेट ट्रेन की बात करते हैं, फ्रंट पेज पे बुलेट ट्रेन की बात करते हैं, और आप लोग कुछ ये नहीं करते हैं कि जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स के वादे किए थे 2014 में, उसमें से एक कोई वादा हो जो पूरा कर पाए हो।
आपने वक्तव्य दिया कि पिछले 10-12 साल में परेल लोअर परेल एल्फिंस्टन का विकास हुआ तो आप लोग सोए हुए थे। कांग्रेस की सरकार कुछ नहीं कर रही थी, उनको विकास हो रहा था, वो नहीं दिख रहा था। ब्रिज
यही तो आप लोगों की तकलीफ़ है। सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा आपने किराया बढ़ाया। आपकी सीएजी रिपोर्ट तक आपको बताती है किस तरीके से आपने किसी तरीके से ना ही रेलवेज में ना ही उनके स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की तरफ़ काम किया है।
प्रीति मैडम
इतनी सारी वैकेंसी वहाँ पे पड़ी हुई है, उसको आप पूरा करने की ज़िम्मेदारी नहीं ले रहे हैं। उनतीस उनतीस दुर्घटनाएँ हो चुकी हैं, उसकी ज़िम्मेदारी अब तक तय नहीं की है, कौन उसका जिम्मेदार है। इतनी आपने कमिटीज बनाई, उन कमिटीज का एक मुझे बताइए कि एक कमिटी ने जो ज़िम्मेदारी ज़िम्मेदारी दी होगी, जिस पे ज़िम्मेदारी थोपी होगी उस दुर्घटनाओं की, उसमें किसको आपने, किसके ऊपर आपने एक्शन
मैडम ये दुर्घटनाओं के आप मैडम दुर्घटनाओं के आप आंकड़े मत दिए दीजिए।
प्रीति मैडम, मुंबईकर जनता यही चाहती है कि बुलेट ट्रेन से ज्यादा हमें जरूरत है,
लिया, किसके ऊपर आपने एक्शन लिया, तो कितनी कितनी जाने जाएँगी तब जाकर आप अपनी ज़िम्मेदारी समझेंगे।
बुलेट ट्रेन से ज्यादा हमें जरूरत है यहाँ पर हमारे रोजमर्रा के सुविधाओं की, उसके ऊपर ध्यान दो।
कितनी जाने जाएँगी, कितनी जाने आप लोगे, कितनी जाने आप लोगे?
ये लोग मुंबईकर जनता चाहती है, मुंबई की जनता चाहती है कि बुलेट ट्रेन से ज्यादा हमें जरूरत है हमारी रोजमर्रा की सुविधाओं की, उसके ऊपर ज्यादा ध्यान दो।
आप
ये मुंबईकर जनता चाहती है।
लाइफलाइन है मुंबई की, सब लोग उससे ट्रैवल करते हैं और उतना बेसिक हमें नहीं दे सकते हैं।
सही कहा आपने, ये सही कहा।
सबसे ज्यादा टैक्स का पैसा हमारे शहर से जाता है।
और ये ये दुर्भाग्यपूर्ण है, रोज आज ये हादसा हुआ इसलिए आप यहाँ पे ध्यान दे रहे थे। रोज मुंबई में रेल यात्रा में सफर करने वाले पांच दस पंद्रह लोग मारे जाते हैं ऐसे
है बुलेट ट्रेन भी ज़रूरी है।
चलिए तो ये तो ये तो ये लोग एक दूसरे पे आरोप।
ही, उसके ऊपर कोई ध्यान देता नहीं है।
एक बात मैं कहना चाहता हूं, अगर टाइम दे दो तो।
जी बिल्कुल।
देखिए, बॉम्बे में मुंबई जो है, कई दुनिया भर के तमाम एक्सपर्ट्स ने कांग्रेस के राज में भी और इस राज में हमेशा से, उसमें कांग्रेस बीजेपी को सेग्रीगेट करना जरूरी नहीं है, मुंबई में सबका रवैया ठीक नहीं है। कई बार ये प्लानिंग सजेशन दिया गया है हैबिटेट के लोगों ने बहुत दुनिया से कि वहाँ का जो अर्बन बम्बई अर्बन सेंटर है, एक तो उसमें रेलवे को और बाकी ट्रांसपोर्ट सिस्टम को इंटीग्रेट कर दो, और दूसरा जब जब भी कोई आप नई कॉलोनी की परमिशन दें, ये रेलवे ने बार बार कहा है, जब आप परमिशन दें तो हमसे जरा सा बात कर लें, क्योंकि आप बिल्डिंग बना देते हैं और एक कॉलोनी आप डेवलप कर देते हैं, उसमें आपके दस लाख आदमी आ जाते हैं और हमको पता तक नहीं होता।
हम्म। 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 हम्म।
तो इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट जो है मुंबई सिटी का, ओल्ड मुंबई का और न्यू मुंबई का जरूरी है। और दूसरी बात यह है कि नवी मुंबई के डेवलपमेंट को अगर फोकस किया जाए, जैसे देखिए पहले सारा नरीमन पॉइंट में था, अब बीकेसी जब बन गया है तो बीकेसी में सारा कमर्शियल डिस्ट्रिक्ट शिफ्ट हो रहा है। तो इसी तरह से नवी मुंबई को डेवलप करने के लिए कुछ किया जाए, वरना बंबई में जो लोग पड़े हुए हैं, और इसके लिए सारी तीन पॉलिटिकल पार्टीज के लोग हमारे साथ बैठे हुए हैं, और इनको अगर अपने लोगों को या इनके बड़े नेता अगर सुन रहे हों, तो अगर बॉम्बे के, मुंबई के एक इंटीग्रेटेड कंप्रहेंसिव डेवलपमेंट की बात करेंगे तभी वहां इंसानियत बचेगी, वरना मुसीबत ही मुसीबत।
सुरेश नखवा जी, आखिरी में मैं आपसे सवाल करना चाहती हूँ, इस तरह का हादसा दोबारा मुंबई में नहीं होगा, क्या आप इस बात को सुनिश्चित करेंगे यहाँ पर?
मैडम, जैसे रेल मंत्री जी ने कहा कि सारे ब्रिज और जो फुट ओवर ब्रिज हैं उनकी समीक्षा की जाएगी और जितना जल्दी हो सके उतना जो भी अगर रिपेयर का कुछ काम है या अगर उन्हें चौड़ा करना है या बाजू में पैरेलल ब्रिज बनाना है, जितना जल्दी हो सके वो जल्दी करने की कोशिश की जाएगी।
सर, यही तो हमारा सवाल था कि अगर इस तरह की प्राथमिकता अगर पहले ही होती सरकार की, चाहे वो कांग्रेस की सरकार रही हो या फिर बीजेपी की, तो यह हादसा ना हुआ होता और शिवसेना जैसी पार्टी अपनी जिम्मेदारी से पल्ला इस तरह से न झाड़ती। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए।